नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे, सुंदर होंगे और स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में पहले तो आपने title और thumbnail देख के क्लिक किया है कि meetup, बिल्कुल meetup है, meetup वीडियो भी दिखाई जाएगी, बट meetup यहाँ पे थोड़ा कुछ अलग होगा। meetup किसका होगा? क्वेश्चंस का। तीन क्वेश्चन मिलेंगे आपस में, तीनों क्वेश्चंस। एक ये बेसिक क्वेश्चन है, बेसिक मतलब कि ये बहुत अच्छा प्रश्न है, बट CGL 2014 में पूछा गया। आपने सोचा होगा तो आप तो प्रीवियस ईयर सारा करवाते हो, तो कहाँ गायब थे, ये प्रश्न क्यों नहीं करवाया है? बट इतने पहले करवाया कि हो सकता है आपके दिमाग में ही ना पूछो या आपने वो वीडियो ना देखो, इस वजह से ये वीडियो करवा रहा हूँ। इसमें खूब अच्छा सा कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। इसके टाइप के जो दो और कॉन्सेप्ट है ट्राइंगल के, वो भी करवा दूंगा। और एक इंपॉर्टेंट बात बता, सबसे पहले एक चीज मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि this is crucial phase of your life. Like there are so many things to be done in your life. अगर आप करियर की बात करें या फिर आप अपनी पर्सनल लाइफ की बात करें, ठीक है। और ये जो एज है बहुत प्रोडक्टिव एज है, तो इस टाइम पे थोड़ा दिमाग का भी प्रयोग करो, आपकी जो एनर्जी है उसको चैनलाइज करो और सही डायरेक्शन में लगाओ। और अगर आप वो देखो, एक चीज कही जाती है कि अगर ये मान लो आपका एनर्जी सोर्स है, अगर हर डायरेक्शन में इतना इतना करोगे ना तो आप किसी डायरेक्शन में बहुत आगे तक नहीं पहुंच पाओगे। और अगर आप एक डायरेक्शन में ऐसे करोगे तो वो काफी दूर तक चैनलाइज करोगे तो काफी दूर तक पहुंच जाओगे। इस टाइम पे, इस एज में ना बहुत लोग आपको मूर्ख बनाएंगे, आप बन जाते हो। सबसे बड़ी दिक्कत ये है। देखो आपके पास 2-3 महीने बचे हैं, इस टाइम का कोई strategy, किसी का meetup, किसी से मिलना जुलना कुछ काम नहीं आएगा। मैं किसी को मतलब बदनाम नहीं करना चाहता, बट मैं ये कहता हूँ कि चलो वो कर रहे हैं, उनकी तो मूर्खता है कि आप सिलेक्टेड हो या आप नहीं सिलेक्टेड हो। दूसरों का टाइम बेकार, इस टाइम पे बच्चों से मिलके कोई फायदा नहीं, वो मोटिवेट नहीं होते, वो बस ये होता है कि आप उनका टाइम खराब करो। और जो बच्चे ऐसा कर रहे हैं, मिल रहे हैं ना, वो महामूर्ख हैं कि इस टाइम पे अपना टाइम वेस्ट करो, फिर क्या रोते मतलब इधर उधर रोने लग जाते हो कि आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा। कैसे पॉसिबल है सिलेक्शन होना यार? ठीक है, मतलब आप कहोगे 10 मिनट, ऐसे 10 मिनट मिलके फिर पूरा गए आए, दिमाग में चीजें चलेंगी, डिस्टर्ब होती है पढ़ाई ना। तो इन चीजों में ना फंसो, आप प्रश्नों को करो, अपना जो माँ बाप ने जिसलिए भेजा उसमें किसी से मिलके आपके ना घर पे रोटी आएगी और ना मेरे घर पे रोटी आएगी, और तुम सेलेक्ट नहीं होगे तो मेरी भी पॉपुलैरिटी नहीं होगी। तो मैं चाहता हूँ कि तुम एटलीस्ट फॉलो करो, है ना, अच्छे से पढ़ाई करो, क्योंकि पढ़ाई नहीं करोगे तो मुझे मजा नहीं आएगा। पहले प्रश्न में क्या कहा गया, त्रिभुज ABC में, देखो फोकस करो, त्रिभुज ABC में C जो है ऑब्ट्यूज एंगल यानी कि अधिक कोण है। एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर A और B के BC और AC को बढ़ाने पे उसको D और E बिंदुओं पे मिलते हैं। अगर AB बराबर AD बराबर B है तो ACB कोण की वैल्यू बतानी। सिंपल सा प्रश्न है। आपने कहा इसमें तो कुछ नहीं है, मैंने कहा बिल्कुल नहीं है मेरे भाई, बट आपको थोड़ा सा देखना है बस, उसको, उसके सिवा कुछ नहीं करना। क्या दिया गया इस प्रश्न में, उसमें फोकस। ये कोई आपका प्रश्न है जिसमें क्या कहा गया, इसमें क्या दिया गया है कि ये वाला कोण सी है, ठीक है, और this one is A, this one is B। C acute angle है तो हमने ऑब्ट्यूज एंगल है तो उसको मैंने बड़ा बनाने के लिए ऊपर कर दिया, और चूंकि दो एंगल जिनके बाइसेक्टर दिए गए थे ए और बी के, उसको इधर कर दिया। अब आपको एंगल बाइसेक्टर खींचना है तो आप पहले इसको बढ़ा दो, एंगल बाइसेक्टर खींचना, और इसको बढ़ा दो, तो इसका एंगल बाइसेक्टर। अगर मैं इसका एंगल बाइसेक्टर ड्रा करूं तो कहीं यहाँ पे मान लो यहाँ पे एंगल बाइसेक्टर ये ड्रा हो रहा है, और अगर मैं इसका एंगल बाइसेक्टर ड्रा करूं तो मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे ये ड्रा हो, ऑलमोस्ट यहीं कहीं पे, ठीक है। अब आपको क्या कहा गया, आपसे कहा गया कि अगर हम इसको बढ़ाएं, मतलब कि बीसी को बढ़ाते हैं, देखो बीसी को बढ़ाने पे कहां पे मिलता है, डी पे, यानी कि अगर मैं बीसी को बढ़ाता हूं, एक मिनट, बीसी को बढ़ाता हूं, ये देखो बीसी को बढ़ाता हूं तो ये डी पे मिलता है, मतलब कि this point is given D, ठीक है, D, this point is D। And अगर हम एसी को बढ़ाएं, अगर हम एसी को बढ़ाएं तो कहां पे मिलता है, ई पे मिलता है, यानी कि एसी को बढ़ाने पे इसको अगर बढ़ाओगे तो यहाँ पे मिलता है, यानी कि this point is E, बस, और इसके सिवा कुछ नहीं दिया गया। आपको ए बी बराबर ए डी बराबर बी दिया गया, मैं ये भी मार्क कर दे रहा हूँ। ए बी यानी ये वाली भुजा बराबर ए डी ये वाली भुजा बराबर बी ये वाली भुजा है, बस इसके सिवा आपको कुछ नहीं सोचना है ना करना है। आपको एंगल ए सी बी की वैल्यू निकालनी है, यानी this angle की वैल्यू निकालनी। कुछ भी हो जाए आप भूल जाओ सब कुछ, दुनियादारी भूल जाओ। अगर मैं थोड़ी देर के लिए ए को ए मान लेता हूं, मान ही सकता हूं, 2a मान लेता हूं, ये 2a हो जाए, ये कितना हो जाए, 2b हो जाए, तो कोई दिक्कत तो नहीं जिंदगी में, ठीक है। अगर ये 2a है तो ये पूरा कितना होगा, ये वाला this angle, this angle कितना होगा, 180 माइनस 2a, तो अगर उसका बाइसेक्टर ड्रा करेंगे तो 90 माइनस ए होगा, ये this angle is 90 minus A, clear होगा। ऐसे ये वाला एंगल 90 माइनस बी हो जाएगा, वो 90 माइनस बी। यहां तक सबको कुछ भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हमने क्या कहा, हमने इसको 2a माना, उसको 2b। अगर हम बाइसेक्टर एक्सटीरियर एंगल लें तो 180 माइनस 2a होगा, जिसका आधा हो जाएगा 90 माइनस ए, ऐसे 90 माइनस बी, बस क्लियर। अब देखते हैं क्या बात करी गई। बात तो बहुत बड़ी बड़ी करी गई, बट इसमें क्या हमें काम की बात है वो देखते हैं। ट्रायंगल ABD को देखो, मैं यहां लिख दे रहा हूं, ट्रायंगल कौन सा देख रहे हैं आपको, ABD। Triangle ABD को देखो, इसमें AD is equal to AB है, तो AB के सामने का कोण AD के सामने के कोण के बराबर होगा, यानी AD के सामने का कोण 2B और AB के सामने का कोण यानी this angle will be 2B, क्योंकि AD के सामने का कोण देखो 2B है तो इसके सामने का कोण कितना हो जाएगा 2B, simple सी बात। अगर इसके सामने का कोण 2B है तो इसके सामने का कोण 2B। Triangle ABD के तीनों कोणों का योग निकालो, तो आपने कहा पहला एंगल हो गया 2B, दूसरा हो गया 90 माइनस ए प्लस 2A यानी कि 90 प्लस ए, और प्लस 2b, ये बराबर कितना हो गया 180 डिग्री हो गया। यानी हम कह सकते हैं यहां से कि 2b plus 2b यानी a plus 4b is equal to 90 degree, nothing wrong. A plus 4b is equal to a plus 4b is equal to 90 degree, clear. यानी कि this one is equation 1। अब दूसरे ट्रायंगल में आते हैं। When we come to this triangle, triangle ABE, तो क्या होगा, आपको पता है AB बराबर BE है, AB बराबर B, तो हम कह सकते हैं B के सामने का कोण अगर 2a है, देखो B के सामने का कोण अगर 2a है तो AB के सामने का कोण भी 2a है, ये वाला एंगल। अब ट्रायंगल AB में आ जाते हैं। ट्रायंगल ABE में अगर हम आए तो इसके तीनों कोणों का योग ले लो, यानी कि 2a ये वाला एंगल, देखो कौन सा, ये वाला एंगल लिया 2a plus ये वाला एंगल ले लो 2a, देखो 2a लिया, फिर ये वाला 2a लिया, फिर ये वाला ले लो, यानी आपने क्या कहा 2a plus 2a और प्लस 2b plus 91 यानी कि 90 plus b is equal to कितना हो गया 180 डिग्री। यानी यहां से हम कह सकते हैं 4a plus b is equal to 90 degree. Second, अब हम दोनों को जोड़ देते हैं, दोनों को जोड़ सकते हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं। अगर हम दोनों को जोड़ेंगे तो 5a plus 5b is equal to कितना मिल जाएगा 180, यानी a plus b बराबर कितना मिल जाएगा, अरे देखो इसको और इसको जोड़ देंगे तो 5a plus 5b is equal to 180 degree, यानी a plus b बराबर 36 डिग्री। अब अगर a plus b 36 है तो 2a plus 2b कितना हो जाएगा, यानी if we come to this, ये इस पार्ट पे आए, देखो अगर मैं ये वाले कोण और इस वाले कोण का योग पूछूं तो 2a plus 2b, यानी कि यहां से अगर a plus b 36 है तो 2a plus 2b कितना हो जाएगा, 2a plus 2b कितना हो जाएगा 72। अब अगर 2a plus 2b 72 तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा 180 माइनस 72 यानी कि 108। सिंपल सी बात। हमने क्या काम किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने पहले यहाँ पे प्रॉपर्टी कौन सी लगाई, तो पहली प्रॉपर्टी लिख लो, प्रॉपर्टी 1। प्रॉपर्टी 1 में कहा गया कि angle opposite to equal sides are equal, एक तो ये प्रॉपर्टी लगी, बस इसके सिवा क्या ही लगी। फिर तीनों कोणों का योग 180, तीनों कोणों का योग 180, दोनों को जोड़ा a plus B की वैल्यू आई, a plus B की वैल्यू आई तो 2a plus 2b की वैल्यू 72 मिल गई, ये वाला कोण कितना हो गया 108 डिग्री। सिंपल सी बात, क्योंकि तीनों कोणों का योग 180। इतना समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, समझ में आ गया। इसको समझाने के लिए मैं देखो इस प्रश्न में कुछ था नहीं, बट आपको फिगर कैसे ड्रा करना है, यानी this question is important only. अगर आपको फिगर ड्रा करने में कोई दिक्कत हुई तब इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इसमें कुछ भी नहीं था। अगर मैं कहूं कि इसका फिगर आपने ड्रॉ कर लिया, उसके बाद इसमें क्या बचा, आपने ये खींचा, ये खींचा, ये खींचा, ये खींचा, ये खींचा, ये खींचा, ठीक है, दो ट्रायंगल बने, उसके बाद आपका बाइसेक्टर लगा लिया, सिंपल सी बात, हो गया काम। अगले प्रश्न पे आते हैं। देखो एक और प्रश्न देखो, ये कॉन्सेप्ट क्यों करवा रहा हूं मैं वो समझो। कहा कि angle after interior bisectors intersect each other. कोई ट्रायंगल है, this is एक ट्रायंगल, ठीक है, ये ए है, ओहो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है। अगर इसका बाइसेक्टर मान लो यहाँ पे मिलता है, इसका बाइसेक्टर अगर मैं कहूं यहाँ पे है, देखो बाइसेक्टर मतलब ये c/2 होगा, ये b/2 होगा। अगर पूरा कोण b है तो ये b/2, ये पूरा एंगल c है तो ये c/2। अब एक बात बताओ मुझे, इंटीरियर बाइसेक्टर जहां पे मिलते हैं उसको क्या बोलते हैं, इन सेंटर, यानी अंतः केंद्र। तो आई की वैल्यू अगर पूछा जाए, यानी आपसे कई बार पूछा जाता है कि कोण BIC कितना होगा, तो आप कहेंगे कोण BIC, triangle BIC बन रहा है, BIC के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा, तो हम एंगल BIC क्या कह सकते हैं, 180 में से बाकी दोनों कोणों का योग, यानी कि 180 minus sum of remaining two angles, यानी B/2 plus C/2, यानी कि B plus C/2। और आपको पता है ट्रायंगल ABC triangle ABC में ABC are angles of triangle ABC, तो हम कह सकते हैं sum of A plus B plus C बराबर कितना हो जाएगा, 180 अंश। यहाँ से हम B plus C कितना कह सकते हैं, 180 माइनस ए। अगर B plus C 180 minus A हो गया तो B plus C by 2 कितना हो जाएगा, 180 माइनस A by 2, यानी कि 90 माइनस A by 2। तो यहाँ पे हमने पुट कर दिया, यानी 180 degree minus 90 minus A by 2। अब अगर हम ब्रैकेट ओपन करेंगे तो 180 माइनस 90, 90 और माइनस माइनस प्लस कोण A by 2, यानी कि कोण BIC। अगर आई इन सेंटर है, आई इन सेंटर मतलब I is point of intersection of interior bisectors, यानी अंतः समद्विभाजकों का कटान बिंदु अगर आई हो तो वो क्या बनेगा, इन सेंटर। और अगर इन सेंटर पे बना कोण पूछा जाए तो BIC बराबर तो 90 प्लस अपोजिट एंगल बाई 2। तो ये फॉर्मूला आपको पता है कि नहीं पता है? आपने कहा बिल्कुल पता है। अगर ये फॉर्मूला नहीं पता मेरे भाई तो आप फिर गधे हो, क्योंकि ये फॉर्मूला सबको पता होना चाहिए। अगर आप तैयारी कर रहे हो और ये फॉर्मूला नहीं पता तो आप गधे ही हो ना। तो ये फॉर्मूला नोट कर लेना अगर नहीं पता। अब आपको एंगल ए दे देते हैं और आपसे पूछते हैं कि अगर आई इन सेंटर हो या इंटीरियर, डायरेक्ट नहीं देंगे कि इंटीरियर बाइसेक्टर है, आपको ये दे देंगे कि ये क्या है, इन सेंटर नहीं देंगे, ये देंगे कि ये मिलान बिंदु है किसका, इंटीरियर बाइसेक्टर्स का। अब आपसे पूछ लेंगे, अब आप पूछोगे ज्योमेट्री कहाँ से पढ़ूं, ज्योमेट्री नहीं आती, तो स्टार बैच प्लेलिस्ट है अपनी, जिसमें ज्योमेट्री का मैं गारंटी लेता हूँ, उससे बाहर वनडे एग्जाम चाहे CDS क्यों ना हो, चाहे एफकैट क्यों ना हो, चाहे CGL mains क्यों ना हो, चाहे कोई भी एग्जाम, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। स्टार बैच फ्री में 70 वीडियो अवेलेबल है, 140 घंटे में सारे के सारे कॉन्सेप्ट और प्रीवियस 200-200 300-300 प्रश्न मैंने करवाए। मुझे मेरी स्पीड आपको पता होगी कि मैं किस स्पीड से करवाता हूँ, बाकी कॉन्सेप्ट मैंने एकदम डिटेल में करवाया, स्पीड तो आपको पकड़ना पड़ेगा, अदरवाइज सिलेक्शन से बहुत दूर हो। पहला कॉन्सेप्ट समझ आ गया। अब आपको ये कोई दे दे 38 डिग्री तो ये कितना हो जाएगा, 109 डिग्री। अगर ये दे दे 138 डिग्री तो ये कितना हो जाएगा बताओ, 138 दे दे तो इसी का आधा प्लस 90 करना। दूसरा देख लेते हैं, angle after exterior bisector intersect each other, यानी क्या कहा गया कि एक देखो एक ट्राइंगल दे दिया जाए, एक ट्राइंगल दे दिया गया, इसके एक्सटीरियर बाइसेक्टर्स हैं कुछ। एक्सटीरियर मतलब कि अगर भुजाओं को बढ़ाएं, यानी कि this one is A, this one is B, this one is C, अगर दो भुजाओं को बढ़ा दें, ये वाला एक्सटीरियर एंगल हुआ, ये वाला एक्सटीरियर एंगल हुआ, यानी इसका बाइसेक्टर यहाँ पे मिल रहा है और इसका एक मिनट, इसका बाइसेक्टर यहाँ पे मिल रहा है, तो आपसे कौन सा कोण पूछा गया, ये रुक जाओ, ये वाला। अब ये कोण O हो तो इसकी वैल्यू पूछी गई है कि कोण BOC कितना होगा। O क्या है, एक्सटीरियर एंगल, यानी कि ये वाले एंगल, ये वाला क्या हो गया एक्सटीरियर एंगल, ये वाला क्या हो गया एक्सटीरियर एंगल, इसका बाइसेक्टर। तो देखो अगर ये C है तो ये कितना हो जाएगा 180 माइनस C। अगर ये पूरा 180 माइनस C है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा 180 माइनस C का आधा, यानी 90 माइनस C by 2, दिख रहा है 90 माइनस C by 2। ऐसे ये वाला कितना हो जाएगा 90 माइनस B by 2, ये वाला कितना, क्योंकि ये B है, ये पूरा 180 माइनस B होगा तो उसका आधा 90 माइनस B by 2। अरे देखो भैया this angle is B, ये कितना हो जाएगा 180 माइनस B, तो ये कितना हो जाएगा इसका आधा 90 माइनस B। अब सिमिलरली सेम कॉन्सेप्ट इधर भी लगा दो, यानी कि अगर O is exterior, O is point of intersection of exterior bisectors of triangle ABC, तो कोण BOC कितना हो जाएगा, angle BOC can be written as 180 degree minus sum of remaining two angles, यानी कि इन दोनों का सम 90 माइनस B by 2 और plus 90 minus C by 2। Clear, यानी कि ये हो गया 180 degree minus 90 90 180 minus B plus C by 2। B plus C by 2 को हमने क्या लिखा था, पहले इसको ओपन कर दो, तो यहां से आपका बचा B plus C by 2, B plus C by 2। अब B plus C by 2 क्या हो गया भैया, B plus C by 2 क्या अभी हमने निकाला था 90 माइनस ए बाई, सिंपल सी बात है, यानी कि कोण BOC क्या हो जाएगा 90 माइनस ए बाई 2। क्लियर, यहां से आपको ये कॉन्सेप्ट मिल गया कि अगर ये एक्सटीरियर बाइसेक्टर्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो, यानी कि क्या हो एक्सटीरियर, मतलब कि एक्सटीरियर एंगल मतलब बाहरी द्विभाजकों, बाहरी समद्विभाजकों, यानी बाह्य कोण के समद्विभाजकों के प्रतिच्छेद बिंदु पे अगर कोई कोण BOC बन रहा हो तो BOC की वैल्यू क्या होगी ये आपको पता चलेगा। क्लियर हो गया, ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। चलो अब ये इससे पहले कि मैं कुछ एक और कॉन्सेप्ट करवाऊं, यहाँ पे आपको नहीं कॉन्सेप्ट नहीं, अब एक चीज पहले सजेस्ट कर देता हूँ। देखो कोई भी स्टार बैच प्लेलिस्ट अगर आपने देख रखी है तो आपको कॉन्सेप्ट में कहीं दिक्कत नहीं होने वाली। स्टार बैच प्लेलिस्ट क्या है, फ्री में है, कोर्स है, यस पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स है। कहाँ मिलेगा, चैनल पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। स्टार बैच की दो प्लेलिस्ट मिलेगी, एक 2.0 जो कि अरिथमेटिक की है, एक स्टार बैच प्लेलिस्ट है जिसमें हमने पूरा ज्योमेट्री करा। क्लियर, ज्योमेट्री मेंसुरेशन मतलब अलजेब्रा ट्रिगो सारी चीजें करी तो वो मिल जाएगा, दोनों चीजें काम खत्म। अब हम अगली बात पे आते हैं। देखो ये आपको कुछ दिख रहा होगा, ये स्क्रीनशॉट, ये चैनल का अपने स्क्रीनशॉट है। ये देखो algebra top 60 question, algebra top algebra algebra, ये क्या है, ये है आपके जो अभी रिसेंट एग्जाम में आए हैं क्वेश्चंस, ये मैंने करवाए हैं। ठीक है, तो ये आप देख लेना, पहली चीज किसी भी अलजेब्रा हो कुछ भी हो सर्च कर लेना। अब दूसरा ये आपको क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है आपको playlist complete maths SSC CGL 2023 topic wise solve papers. आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये प्लेलिस्ट जो है, ये प्लेलिस्ट आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें मैंने CGL 2023 के सारे प्रश्नों को, मतलब सारे प्रश्नों को टॉपिक वाइज कलेक्ट किया, उसका बाइलिंगुअल पीडीएफ अपने Telegram Channel पे डाल दे रहा हूँ। Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी आप जाके competition preparation सर्च कर लेना, competition preparation सेम चैनल वाली स्पेलिंग, सेम चैनल वाला लोगो उधर मिलेगा। अगर ऐसे नहीं मिलता तो @ लगाना, competition preparation के बीच में बिना गैप के बाई रोहित लिख देना तो भी आ जाएगा। 41,000 कुछ ऐसे कुछ मेंबर्स हैं उधर, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। बाकी ये प्लेलिस्ट जरूर करें, अगर आप CGL, CHSL, CPO, MTS कुछ भी देने जा रहे हैं तो ये प्लेलिस्ट में एकदम डिटेल में करवा रहा हूँ। एक और चीज, ये प्लेलिस्ट खोलोगे तो आपको कुछ इस तरह से कंटेंट दिखेगा। देखो चैनल पे जाओगे तो चैनल पे पहला कंटेंट देखो CGL 2023 geometry mensuration trigo, फिर ऐसे देखो कंप्लीट मैथ्स, ये वाला प्लेलिस्ट दिखेगी। और CGL नीचे ही आप देख पा रहे होंगे कि CGL 2023 tier 1 solve paper shift wise है। तो जब आप टॉपिक वाइज कर लें उसके बाद शिफ्ट वाइज, शिफ्ट वाइज करने के बाद जिस टॉपिक में प्रॉब्लम है वो कर लें। ये रिवीजन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। एक और प्लेलिस्ट आपको बता दूं, जब ये प्लेलिस्ट खत्म हो जाए तो मैथ्स के लिए आपको ये अलग क्या करना है, ये लेटेस्ट प्लेलिस्ट है, सिलेक्शन पोस्ट के अच्छे प्रश्नों को मैंने छांट के अलग करवा रखा है, तो do check it out. बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी आपको मैथमेटिक्स में, I can assure you. और बाकी एक और कॉन्सेप्ट मैं आपसे पूछ ले रहा हूं, ठीक है, आपको बताना है। दिस क्या है, ये सर्कल है, इस पे क्या खींची गई, टेंजेंट। क्या खींची गई, टेंजेंट। तो अगर ये वाला एंगल, एक मिनट, अगर ये वाला एंगल थीटा हो, ये वाला एंगल कितना हो, थीटा हो, ये वाला एंगल कितना हो, ये वाला एंगल थीटा हो, कितना हो, थीटा हो, तो ये वाले एंगल की वैल्यू बताओ, ए बी। आपको एंगल AOB की वैल्यू बताना, ये भी कॉन्सेप्ट है मैंने करवा रखा। यानी if angle BAO is theta then what will be value of angle AOB, ये आपको बताना है। अब आप देखो, आपको मैं समझाए दे रहा हूं, आपको पता है ये परपेंडिकुलर होगा क्योंकि वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखा पे डाला गया, मतलब जो मिलाने वाली त्रिज्या होती है उस पर लंब होती है, यानी कि the radius which joins center of the circle from point of contact of tangent is always perpendicular। तो ये परपेंडिकुलर हो गया, ये 90 डिग्री हो गया, ये 90 डिग्री हो गया, सिमिलरली ये भी 90 डिग्री, ये 90 है थीटा तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा हो, ओके, ये 90 माइनस थीटा, सिमिलरली ये भी 90 माइनस थीटा। क्यों, देखो ये एंगल बाइसेक्टर होगा, ये एंगल बाइसेक्टर होगा, अगर ये 90 माइनस थीटा है 90 माइनस थीटा, तो आपने कहा अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, और अगर ये 2 थीटा है तो ये 180 माइनस 2 थीटा होगा। सिंपल से देखो ये थीटा है तो 180 माइनस 2 थीटा होगा। क्लियर? यानी कि ये जो बनाएगा ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनाएगा। ये किसकी प्रॉपर्टी है, देखो इसमें इस ट्रायंगल में देखो इसका 90 और 90 180, 2 थीटा और 180 माइनस 2 थीटा ये भी 180। अगर आमने सामने के कोणों का योग 180 अंश हो तो वो कैसा क्वाड्रिलेटरल बनता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो एक कॉन्सेप्ट नहीं, हमने कितने कॉन्सेप्ट कर लिए, मेनी कॉन्सेप्ट। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अगर दो एक बिंदु से किसी वृत्त पे दो स्पर्श रेखाएं खींची गई, उनके बीच का कोण 2 थीटा हो तो केंद्र पे कितना कोण बनेगा, 180 माइनस 2 थीटा। अगर मान लो 2 थीटा बराबर, या मान लो यहाँ पे x कोण बनता तो यहाँ पे कितना मिलता, 180 माइनस x। Simple सी बात आप, अगर यहाँ पे 2 थीटा बन रहा है तो 180 minus 2 theta, 2 theta can be x, तो ये x बन रहा है तो ये 180 माइनस x बनेगा, सिंपल सी बात। यानी ये दोनों के सामने का कोण योग 180 अंश होगा, that's it. Clear, हमारा सारा कॉन्सेप्ट क्लियर। तो अगर वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना। Once again I am saying, I am repeating the same line again कि आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। This is the most precious time you have got, और अगर ये वेस्ट कर दिया तो खत्म हो आप, ठीक है। तो keep watching video, keep revising the content. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all.